Hi all, welcome back. आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ एक ब्यूटीफुल homestay के बारे में जिसका नाम है KrushiKootaHomestay. ये chikmagalur डिस्ट्रिक्ट में है और बैंगलोर से लगभग 352 किलोमीटर्स के डिस्टेंस पे है। ये अगुम्बे से लगभग 16 किलोमीटर पड़ेगा और sringeri टाउन से 14 किलोमीटर्स। तो अगुम्बे और sringeri दोनों ही tourist attraction है इस homestay के आसपास। So in case if you are planning to visit Agumbe or Sringeri, you can consider this peaceful and very green homestay Krushikoota. और वैसे बहुत सारे homestay हैं बट हम लोगों ने यहाँ पे स्टे किया था और हमारा ओवरऑल जो फीडबैक था और ओवरऑल जो एक्सपीरियंस था वो बहुत अच्छा था। So let's continue and let me show you some video clips of this beautiful homestay. और ये है homestay का बड़ा सा एंट्रेंस और अंदर जो है वो पार्किंग के लिए काफ़ी सफिशिएंट जगह है, बहुत बड़ी जगह है, बच्चों के खेलने के लिए भी काफ़ी बड़ा स्पेस है। और आज इस प्रॉपर्टी में सिर्फ हम 3 फैमिलीज़ हैं जो यहाँ पे स्टे करने वाले हैं। So we are going to have fun. So let's continue and enjoy our time. So ये जो है ये है फ्रंट व्यू और ये सामने जो घर दिख रहा है वो है homestay owner का हाउस। तो लॉन जो है वो काफ़ी बड़ा है और आप यहाँ पे भी आराम से अपना टाइम स्पेंड कर सकते हो। homestay जो है वो इस घर के पीछे है, चारों तरफ farm है और उसके बीच में homestay है। So it's actually very beautiful. तो हम लोग यहाँ पे पहुँचे थे लगभग शाम को 4 बजे और पहुँचने के बाद हम लोग थोड़ा फ्रेश अप हुए, स्नैक्स वगैरह खाए, चाय पिए, थोड़ी देर रिलैक्स किए और अब हम लोग जा रहे हैं इस homestay के प्रॉपर्टी में जस्ट एक छोटा सा वॉक करने के लिए। तो ये है homestay प्रॉपर्टी का व्यू और हम लोग उनके farm की तरफ वॉक के लिए जा रहे हैं। जो आगे देख रहे हो आप वो homestay ओनर ही हैं जो हमें अपने साथ अपने farm में वॉक के लिए लेकर जा रहे हैं। और आगे जाने के बाद एक वाटर बॉडी भी आता है, एक रिवर आता है छोटा सा। So view from there is very beautiful. So let me show you.
तो रिवर का जो व्यू था वो बहुत ही अच्छा था और हमारा छोटा सा वॉक था 10 मिनट का, एकदम बिल्कुल मस्त। और अब शाम हो चुका है, हम लोग जाके रिलैक्स किए और डिनर में हम लोगों ने ऑथेंटिक karnataka food home made जो कि बहुत ही टेस्टी था, अक्की रोटी और बहुत सारे वैरायटी के सब्जी, वेज नॉन वेज स्प्रेड बहुत अच्छा था। We enjoyed a lot. So next day morning ladies और बच्चा पार्टी निकल चुके हैं एक छोटे से मॉर्निंग वॉक के लिए। तो सुबह सुबह हम लोगों ने बहुत इन्जॉय किया और कुछ लोग गए हुए हैं दूसरी तरफ जहाँ पे एक छोटा सा रिवर सा है और वहाँ पे भी आप बाई वॉक जा सकते हो, which is part of this property. तो वो भी काफ़ी अच्छा है मॉर्निंग व्यू के लिए। और यहाँ पे है कुछ लोग वाटर स्ट्रीम की तरफ जाते हुए, तो उनका प्लान है कि अगर पानी अच्छा है, साफ़ है तो वो उसमें डुबकी लगाएंगे और इसके लिए वो अपना टॉवल वगैरह पूरा इंतज़ाम करके चले हैं। तो ये भी एक छोटा सा स्ट्रेच है, 10 मिनट का वॉक है मे बी homestay से। मैं नहीं गई थी बट बाकी लोग गए थे। तो ये जो है वो सुबह सुबह आप यहाँ पे जा सकते हो, अपना टाइम स्पेंड कर सकते हो, just for fun, it was good.
आ गई। अब मैं तो धंस रही हूँ। अच्छी बात है, चलो क्रैब हो सकता है क्या पापा यहाँ पर?
हैं?
क्रैब हो सकता है क्या?
नहीं नहीं।
समुद्र में नहीं है जो Crab हो।
I'll show you how to slice it.
मछली है, छोटे छोटे है, छोटा छोटा। अब ये पूछो कि यहाँ पे जेलीफिश है? नहीं, जेलीफिश।
सो सुबह के मॉर्निंग वॉक के बाद हम लोग रेडी होकर निकल गए Sringeri Sharada temple के दर्शन के लिए। दर्शन हमारा बहुत अच्छा था और इस 2 डेज़ के स्टे में हम लोगों ने कवर किया Agumbe view point, sunset view point है actually, and then Malgudi days home shooting location, and then we have Kundadri Betta. So overall हमारा जो 2 डेज़ का स्टे था उसमें हम लोगों ने काफ़ी कुछ कवर किया and it was well spent. तो हम लोग ऐसे निकल गए थे farm की तरफ वॉक करने के लिए। यहाँ पे आपको banana plantation, betel nut, rice paddy और इसके अलावा और भी बहुत सारे प्लांट्स दिखेंगे। तो ओवरऑल ये जो एरिया है homestay का, ये काफ़ी ग्रीन और क्वाइट है, कुछ क्राउड नहीं मिलेगा आपको यहाँ पर।
हीरो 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 ಹೋಗು ಹೋಗು हीरो ಹೋಗು ಹೋಗು.
तो अभी है शाम का वक्त और ये जो आपको पिक्चर में टेरेस दिख रहा है ये है ओनर के घर का टेरेस। यहाँ पे हम लोग कुछ देर टाइम स्पेंड किए थे क्योंकि यहाँ से जो प्रॉपर्टी का व्यू है वो काफ़ी अच्छा आ रहा था। और इसके अलावा आपको यहाँ पे पिकॉक्स भी दिखेंगे, इनके farm में पिकॉक्स काफ़ी आते रहते हैं। तो ओवरऑल जो हमारा स्टे था वो काफ़ी अच्छा था। So that's all for this homestay guys. I hope you like this video. If you liked it, don't forget to like and subscribe. Thanks for watching. Take care and bye bye.